ड्रीम 11 वर्शिस विजन 11 काईस यह दोनों आप आपने बिल्बुल ट्राइ किया होंगे और यहाँ पर सबसे बड़ा कोश्चन यह होता है कि इन दोनों में से कौन से आप आपके लिए ज़ादा बढ़िया रहेगा दो दो पॉइंट तो में निया लिक रखे हैं लेकिन इसका लबा और दो सिक्रेट पॉइंट भी जो आपको पता रहने चीए तभी यहाँ पर आप खुद के लिए डिशाइड कर पाओगे कि ड्रेम आपके लिए अच्छा है या फिर विजन 11 आपके लिए अच्छा है यहाँ पर काफी सारे लोग प्रमोड करते विजन 11 को और काफी लोग प्रमोड करते ड्रेम 11 को और कुछ लोगा कहना होगा कि ड्रेम 11 अच्छा है और कुछ लोगा कहना होगा कि यहाँ पर विजन 11 ज्यादा अच्छा है और टोप सिक्रेट भी समझेंगे दोनों एटी की किस तरीके से दोनों आपके लिए फाइदा या फी रोस करा सकते हैं आपको तो यह बात अगर आप समझ गए तो डेफिनेटी आप एक बढ़या अपने लिए तेह कर पाओगे और खेल पाओगे और अच्छा-खासा प्रोफिट करवा पाओगे तो हेलो गाई स्वागत आप सभी का आप ही के चैनल परफेट वीन में तो यहां पर अब हम वीडियो सुरू करते हैं तो सभी को पता होगा कि ड्रीम 11 वीज 11 दोनों लगफक्स हैं एपर दोनों के दोनों fantasy एपर जिसके अंदर आप पेसे लगा सकते हो एक team के ऊपधी के तो 11 प्लेड के आप टीम बना सकते हो इसके लावब अदर बहुत सरे sports भी खेल सकते हो बट यहां पर basic बात हैं करते हैं सबसे पहले तो grand league की तो वो 25 करोड से 25 कौण की total price बड़खकी होती ए महीं पर 7 विसरी 11 के अंदर थे कोई Grandlic है तो 15 30 كण के आसफास की Grandlic होती है, इसके अंदर आप 1 день को पर जीए सकते हो, इसके अंदर आप 1,00 पर 8 da da लिए पर पहले एंदे के जीए सकते हो जिसके वज़ा से कभी कभी कभार आपको एंटी फ्री मिल जाती ही इस ग्राण लिक के अंदर खीक है लेकिन विजन और विजन 11 की यहांपर मैं बात कुरूं तो इसके अंदर कभी कभार क्या होता है यहांपर मैंचे के अंदर काफी सारे फ्री गिववेवे होते हैं एक लाग रुपे के तो अगर आप विजन 11 खेलत हो तो यहांपर आपको फ्री गिववेवे के यहांपर ग्राण लिक मिल जाएगी चो छोटी ग्राण लिक होती है तो अगर आपको बड़ा मैंचे तो उसके अदर एक लाग रुपे की ग्राण लिक होती है जिसके अदर दस अजाद पर तक की फर्स प्राइस होनी होती है लेकिन आपको जेएप से कोई पैसे देने की जगोती है वो बिल्कुल फ्री है तो अगर आप फ्री एंट्री के साथ में खेलना चाहते हो और ग्राण लिक खेलना चाहते हो तो विजन आपके लिए ज्यादा बढ़े आ रहेगा वही पर अगर आप पैसे लगा रहे हो तो ड्री एंट्री एंट्री आपको पास काफी अच्छी अपोर्चुनिटी मिलती है यहाँ पर इस सीक्रेट पॉइंट में अभी तर नहीं बता है वह मैं आपको बता हूँ आप इस्मोल लिक को समझते हैं तो देखो अगर आप ड्री एलेट पे इस्मोल लिक खेलते हो तो एक छोटा सा यहाँ पर एक्जामपल है कि पांसो पिछोतर रुपे अगर आप तो एट्टो एड में लगाते हो तो यहाँ पर आपको जो प्राइस बनी होती है करीज वो मिलती है आपको एक हजार रुपे यानि कि आपका जो यहाँ पे प्रोफिट बनता है वो बनता है गरीब गरीब 425 रुपे के आज पास का यहाँ पर आप आप ही समझे वही पर आप विजन इलेट पर यही से इस्मोल लिक खेलते है to head to member league तो बहाँ पर आपको यहाँ पर जो एक एंट्रि प्राइस होता होत प्रोफिट बना और ड्रेविरन पर यहां पर जो प्रोफिट बना 425 रुपे का बना तो यह बात हमें समझ में आ रहे हैं कि इसमोली खेल ली हो तो यहां पर आपको अभी दीक तो रिये रहा होगा कि विजन इलेवन ज्यादा बढ़िया है ठीक है और ड्रेविरन अच्छा प्रोफिट बना चाहते हो तो विजन इलेवन खेल लो और इसमोली के अंदर ज्यादा चार्जस कटानी हो तो यहां पर ड्रेविरन भी खेल सकते हो तो तो टोटल यह आपके डिपेंट करता है बढ़ हां ग्रान लीक तो यहां पर आप समझ गया होंगे और इसमोलीक समझ यहां पर सिर्फ एक ही आपर में एक्जांबल दिया है ऐसे आपको डेरो एक्जांपल बिल जाएगी क्योंकि आपर विजन इलेवन के उपर कमिशन काफी का में लीक के अंदर और यह चीज ज्यादा मुझे अच्छी लेगी वाई पर ड्रेविलन के उपर काफी ज्यादा क कमिशन कट होता है या फिर काफी ज्यादा चार्ज कम कट हो आपको चार्ज कट होता है खेलने के लिए लेकिन यहां तक तो आपको बेसिक चीजे दोने एक की समझ में आगी होगी इसके अलब अगया यह बहुत सारी चीजे मुने पहले वीडियो के अंदर बता रखी है अगर आपने नोटिस के आऊँ तो काफी टैम से खेलना हूँ और वीजे लेवन एक नया है पर बनता लोगों का बट अब अब बनता लोगों का बट अब बट अब वीजे लेवन का चुका है इसके बहुत ज्यादा ओडियोंश आ चुकी है लेकिन वह ओडियोंस द्रिवि अब यह बात यहां पर इस तरीके से समझना कि अगर बुर नया बंदा आता है जहनता है तो यह नचा बंदा में होता है और बहुत सशने चीजेव का बीज़न होता है तो यहां पर क्या करेंगा, वह 555 का contest आपके साथ में खेल लेगा, तो यहां पर आप 1000 पर सिद्धी वीर कर जाओगे, क्योंकि उससे टीम अच्छी नहीं बने यूटी, उसको सिखने में टाइम लगीगा, बढ़ हो सकता है कि Vision 11 के उपर आपको हमेसा pro player मिले, क्योंकि जो बन इसको भी sensitive हो सकता है कि आपको Dream run पे भी competition दिखे या पी अच्छे player दिखे, वहीपर आपको Vision 11 के उपर भी हो सकता है कि यहां पर आपके पाद ज्यादा फाइदा है, एक चीस यहां पर आपको इस तरह की से फाइदा करती है कि मानू कि आज IPL का मैचे है, ठीक है, आज IPL के काँ याको आइडिया के यहां पर इस पर बनागी आपको अपने लिया के पर यह की जितने के चांजेस काफ़ी जादा बखकाम हो जाते हैं इसको इसने के समझो कि इस पॉल लिग जितने के लिए मुझे चीह थे 500 पॉइंट अगर आपन्सो पॉइंट के उपर 500 वाली टीम अगर आपकी लगी होती जिसके 500 टीम बन जाते, ठीक, खिलने पद तो हो सकता है कि आपके सामने के प्रेयर वाली की जो टीम में उसका सिर 300 हो, लेकि विजन 11 के उपर अगर ऐसा वो छोता है तो 500 वाली के सामने 4500 वाली टीम का इसको होगा, यानि कि कॉम्पेटिशन काफी होगा क्योंकि विजन 11 हर को प्रमोट कर रहा है, ठीक, इस वक लेकि प्रमोशन की जरू होती है वो यहां पर बेसिक अपर शुरुआती है यानि कि यह बहुत पुरान है और हर किसी का इसको पर ट्रस्स बना हुआ और अगर जो ड्रीम 11 के उपर होगा, इसको आप ऐसे सम्झो कि जो ड्रीम 11 खेल रहा है जरू तो विजन 11 भी खेलता होगा, ल लगा सकते हो ठीक है, आपको मैंने ऑप्शन दिया है कि आप 49 रुपिस लगा सकते हो, अब मुझे बताओ कि 49 रुपिस आप दोने एप के अंदर लगा के ग्रानलिक जोइन कर रहे हो, तो यहां पर आपकी लिग क्या ज्यादा बढ़या रहा है कि 49 रुपिस लगा कि 25 लग यहां पर टॉप 10 के अनदर भी आ गरें तो भी 10-10 लाग रुपिस लगा सकते हैं तो अगर आपको फ्री में ग्रानलिक खेल ली हो, तो विजे लेए रहन के लिग के लोगा जैसा मैंने बताया है, इसमें छोटाग सा कैच हो और है कि दो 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 धो ड्रेमिलन के अंदर विजयनेलन के उपर आपको ज्यादा टीम ही मिलीगी, हर कोई यूटूबर अभी विजयनेलन प्रमोट कर रहा है, तो यहापर ऐसा हो सब्सक्राइब दिन के वह आपको चार मेच खेलाएगा, तो यहापर आपके हारने के पूलिटी कितनी होगी, क्योंकि वह टीम बनाने के यहापर तुके से टीम बना के दे देगा, लेकिन आप उसपर ट्रस करते हो और आप खेलते हो लोगे विजयनेलन के उपर, तो आप जितो या हारो उसके यहापर बराबर कमिशन बन रहा है, लेकिन आपने देखा होगा कि ड्रिम रंकी यहापर टीम्स यहोगी आपर यहापर तुके से टीम मनाने के लिए यहापर आप मेरी विनिंग प्रूप देखो, कितनी ज्यादा मुझे विनिंग हुई है, और यहापर परफ्रेंट फेमिली की भी विनिंग साथ में आप देखी लो, तो यह मेरी लास्ट टीम थी जिसको यहापर नोने टीम में लगा क आप किसी के ऊपर भी खेल सकते हो, बढ़ खुल से टीम बनाएं के खेलो, खुल से टीम बनाना सीखो, आपके लिए ज्यादा अच्छा रेगा, और मुझे कमेंट करके बताना कि आपको कौन सा आप ज्यादा पसंद है, और साथ में अभी जब वीडियो देख रहे हो तो ट स्नाइब करने